हेलो एवरीवन, nav bharti परिवार में आप सभी का स्वागत है। कक्षा 12 के जीव विज्ञान यानी Biology विषय के चैप्टर वन आवर्त बीजी पादपों में जनन से संबंधित टॉपिक आवर्त बीजी पादपों में होने वाले अलैंगिक जनन के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। आवर्त बीजी पादपों में अलैंगिक जनन। पहले तो ये जानेंगे कि आवर्त बीजी पादप होते क्या हैं। आवर्त बीजी पादप नाम से ही अर्थ स्पष्ट है। आवर्त का मतलब है किसी चीज से घिरा हुआ और बीजी मतलब बीज, यानी जब बीज किसी भी आवरण से या बीज चोल से ढके हुए या घिरे हुए होते हैं तो ऐसे पादपों को जिनमें ये गुण पाया जाता है आवर्त बीजी पादप कहा जाता है। दूसरा है जनन। पौधों द्वारा या जीवों द्वारा अपने जैसे नए पौधों या नए जीवों को उत्पन्न करने की प्रक्रिया प्रजनन या जनन कहलाती है। जनन की प्रक्रिया द्वारा प्रत्येक जीव अपनी जाति की निरंतरता वह निश्चितता को तय करने का प्रयास करते हैं। आवर्तबीजी पादपों में दो प्रकार का जनन पाया जाता है। पहला है अलैंगिक जनन और दूसरा है लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन जनन की वह प्रक्रिया है जिसमें आइदर मेल और फीमेल यानी केवल एक ही जनन इस प्रक्रिया में, जनन की प्रक्रिया में भाग लेता है। अलैंगिक जनन में अर्धसूत्री विभाजन एवं युग्मक संलयन नहीं होता है। युग्मक संलयन क्यों नहीं होता है? क्योंकि जब कोई एक ही जनक होगा, या तो नर होगा या मादा होगा, तो जब दो युग्मक होंगे ही नहीं तो संलयन कैसे होगा? इसलिए इसमें युग्मक संलयन नहीं होता है। इस जनन द्वारा पौधे अपने समान आकारिकी एवं आनुवांशिकी यानी मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली समान लक्षणों वाली संतति को उत्पन्न करते हैं। क्वेश्चन बहुत तरीके से पूछे जा सकते हैं। कभी क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जाता है कि क्या हम अलैंगिक जनन से उत्पन्न संतति को क्लोन कह सकते हैं या क्लोन के समान मान सकते हैं? तो इसका उत्तर होगा हाँ। क्यों? क्योंकि अलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया में केवल एक माता या पिता शामिल होता है, यानी या तो नर शामिल होगा जनन की प्रक्रिया में या फिर मादा शामिल होगी। तो नर और मादा युग्मकों का इसमें कोई संलयन नहीं होता है। परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली संतति अपने माता या पिता के आकारिकी में और आनुवांशिकी में समान होती है। तो जो गुण उसके एक जनक के होंगे वही उसके संतति में आएंगे और इस प्रकार उसको हम क्लोन के समान उसे मान सकते हैं, उसे क्लोन कह सकते हैं। अलैंगिक जनन दो प्रकार का होता है, अनिषेक बीजता और कायिक जनन।
अनिषेक बीजता। अर्थ देखिए, अनिषेक बीजता का अर्थ है अ मतलब बिना, गैमस निषेचन, स्पर्मा बीज, यानी बिना निषेचन के बीज का निर्माण हो जाना। अनिषेक बीजता एक असामान्य प्रकार का जनन है जिसमें अर्धसूत्री विभाजन व युग्मक संलयन के बिना ही नए बीज का विकास हो जाता है और उस बीज से नए पादप का निर्माण हो जाता है। कायिक जनन। कायिक जनन जब पादप का पुनरुद्भवन बीज के अतिरिक्त पादप के अन्य किसी कायिक भाग से होता है तो उसे हम कायिक जनन कहते हैं। कायिक जनन में पौधे के कायिक भाग जैसे मूल, स्तंभ यानी स्टेम और पर्ण से नए पादप का निर्माण होता है। यहाँ एक डेफिनेशन जो इम्पोर्टेंट है जिसे हमें जानना आवश्यक है, प्रवर्ध। प्रवर्ध पादप के वह भाग होते हैं जो कायिक जनन में काम में आते हैं। जैसे कि अगर हमने मूल को आ, मूल के किसी भाग को कायिक जनन के लिए काम में लिया है तो उसे प्रवर्ध कहेंगे। यदि लीफ के किसी भाग को काम में लिया है कायिक जनन के लिए, लिए तो उस भाग को हम उसको प्रवर्ध कहते हैं। तो यानी जो भी पार्ट कायिक जनन में काम आएगा उसे प्रवर्ध कहते हैं। कायिक जनन दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक कायिक जनन या प्रवर्धन और कृत्रिम कायिक जनन या प्रवर्धन। तने द्वारा कायिक प्रवर्धन। तने द्वारा कायिक प्रवर्धन के कुछ उदाहरण हैं, जैसे प्रकंद का उदाहरण है अदरक, कंद आलू, शल्ककंद लहसुन, घनकंद अरबी इत्यादि, जिसमें कि हम तने के किसी विशिष्ट भाग को जमीन में उगाकर नए पादप का निर्माण करते हैं। जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, ये आलू है। आलू को हम देखते हैं कि कई बार आलू जब बहुत दिनों पुराना हो जाता है तो उस पर हरे हरे रंग की ग्रीन ग्रीन कलर की कुछ बर्ड्स निकल आती हैं। हमें इस हमें इसको आलू की आँख या अंकुरणशील आँख कलिका कहते हैं। अगर इस भाग को यदि हम काट कर ज़मीन में या गमले में कहीं लगाते हैं तो उससे आलू का नया पादप उग जाता है। इसी प्रकार दूसरे डायग्राम में हम देखेंगे कि लहसुन है, तो लहसुन की एक एक कली को जब हम रोपित करते हैं, ज़मीन में लगाते हैं, तो उसमें नए पादप का उससे निर्माण हो जाता है। जड़ों द्वारा कायिक प्रवर्धन। कुछ पौधे की जड़ें प्ररोह यानी शूट को उत्पन्न करती हैं जो नए पौधे के रूप में वृद्धि करते हैं। इसके एग्जाम्पल है चमेली, शीशम। जबकि कुछ पौधों में कंदीय मूल होती हैं जो अपस्थानिक कलिकाओं के द्वारा नए पादप का निर्माण करती है। इसके उदाहरण है शकरकंद, एस्पेरेगस। डायग्राम में आपको दिखाया गया एक तरफ एस्पेरेगस है, दूसरी तरफ शकरकंद है, जिनमें कि कंद मूल द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है। द्वारा कायिक प्रवर्धन। पत्थर चट्टा यानी ब्रायोफिलम में कायिक जनन पत्तियों के द्वारा। देख रहे हैं डायग्राम में हम देख सकते हैं कि पत्तियों के किनारे से निकलने वाली अपस्थानिक कलिकाओं यानी बड्स के द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है। इन बड्स को जब मातृ पादप से अलग करके गमले में लगाते हैं या ज़मीन में लगाते हैं तो नया पादप विकसित हो जाता है। इसका एक और उदाहरण है बिगोनिया, जिसके कि पर्णवृंत तथा पर्णशिराओं से नए पादप का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है जननांगों द्वारा कायिक प्रवर्धन। कुछ पादपों में पुष्प कलिकाओं के स्थान पर बहुकोशिक पत्र प्रकलिकाओं बन जाती है और यह भूमि पर गिरने के बाद नए पादप में विकसित हो जाती हैं। इसके उदाहरण है रामबास व रतालू। डायग्राम में दिखाया गया है कि जो रतालू है इसके पत्र प्रकलिकाएं यहाँ बन गई है पत्ती के नीचे, और जब ये मात्र पादप से गिरकर जमीन में गिर जाती है, अलग हो जाती है, तो इससे नए पादप का निर्माण हो जाता है। कृत्रिम कायिक प्रवर्धन, यह विधियाँ मानव द्वारा निर्मित है या मानव ने इन विधि को विकसित किया है और इनका प्रयोग पौधों के वाणिज्यिक उत्पादन के लिए किया जाता है। प्रमुख रूप से कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की जो विधियां हैं, फर्स्ट है कर्तन, जिसकी की दो विधि है, स्तंभ कर्तन और मूल कर्तन, स्टेम कटिंग और रूट कटिंग। दूसरी है दाब लगाना, टीला दाब व वायु दाब या गुट्टी। और तीसरी है रोपण, ग्राफ्टिंग, जिसकी की चार अन्य प्रकार हैं, चार और विधियां हैं, जिह्वा रोपण, फच्चर रोपण, किरीट रोपण और कलिका रोपण। इसे इस डायग्राम के माध्यम से भी हम समझ सकते हैं। जनन दो प्रकार का, अलैंगिक और लैंगिक। अलैंगिक में अनिषेक बीजता और कायिक जनन, और कायिक जनन की भी एक कृत्रिम विधियों के बारे में यहाँ पर बताया गया है, कर्तन, दाब लगाना और रोपण, और इनकी कौन-कौन सी और विधियां हैं। कर्तन यानी कटिंग, जब किसी चीज़ के हम छोटे-छोटे टुकड़े करते हैं या छोटे-छोटे भागों में उसको काटते हैं तो वो क्या कहलाता है, कर्तन कहलाता है। यहाँ पर है स्तंभ कर्तन, स्टेम कटिंग। इस विधि में पौधे के स्तंभ भाग को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर जमीन में रोप दिया जाता है। कर्तन द्वारा कायिक प्रवर्धन कई कारकों पर निर्भर करता है, जैसे प्रवर्ध की यानी जो टुकड़ा हमने लिया है उसकी लंबाई, मातृ पादप की आयु या आसपास का वातावरण। इसके उदाहरण हैं गन्ना, अंगूर, गुलाब इत्यादि। एग्जाम्पल यहाँ पर डायग्राम में आपको दिखाया गया है, स्टेम कटिंग का उदाहरण लिया है गन्ने का। ये गन्ने का टुकड़ा है जिससे कि बाद में नई पत्तियां और नई जड़ का निर्माण हो गया है और नया पादप विकसित हो गया है। नेक्स्ट है मूल कर्तन, रूट कटिंग। इस विधि द्वारा जिन पौधों में कायिक प्रवर्धन कराया जाता है उसके एग्जाम्पल्स हैं नींबू, अमरूद, सेब, चेरी इत्यादि। मूल कर्तन के अंतर्गत मूल के छोटे-छोटे टुकड़ों को गमले में या किसी भी जमीन में सामान्यतः ऊर्ध्व स्थिति में लगाया जाता है ताकि उनके शीर्ष से अपस्थानिक कलिकाएं प्रस्फुटित हो सके और वह नए पादप का निर्माण कर सके। डायग्राम में आप देखिए कि ये जो रूट्स हैं इनको इस प्रकार से काट कर गमले में लगाया गया है कि उनके ऊपरी भाग से नए कलिकाओं का निर्माण हो गया है और अब ये नए पादप में विकसित हो जाता है। नेक्स्ट है दाब लगाना। इस विधि में स्तंभ अथवा शाखा को मुख्य पादप से बिना अलग किए उनसे अपस्थानिक जड़ों के निर्माण को प्रेरित किया जाता है, जिससे कि नए प्ररोह निकलते हैं। इसकी प्रमुख ये निम्न दो विधियां हैं, टीला दाब और दूसरी है वायु दाब या गुट्टी लगाना। टीला दाब, इस विधि में तने की झुकी हुई शाखा को जमीन में दबा दिया जाता है। दबाते समय यह ध्यान रखा जाता है कि एक या एक से अधिक पर्व संधियां जमीन में दब जाएं। वह शाखा का शीर्ष भाग जिस पर की पत्तियां लगी हुई हो वह जमीन के ऊपर हो। डायग्राम में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से उसकी शाखा को जमीन में दबा दिया गया है, लेकिन उनसे पत्तियों को जमीन के ऊपर ही रहने दिया गया है। कुछ समय के बाद जमीन में जड़ें, अपस्थानिक जड़ें फूटने लगती है और उचित समय पश्चात जब ये जड़ें बन निकल जाती हैं, इससे शाखा को मातृ पादप से काटकर मिट्टी में अलग कर दिया जाता है और वह नए पादप का निर्माण कर देती है। इसके एग्जाम्पल हैं चमेली, मोगरा इत्यादि। नेक्स्ट है वायु दाब या गुट्टी लगाना। इस विधि का प्रयोग वृक्षों में, यानी जो मोटी शाखाओं वाले वृक्ष हैं उनके लिए किया जाता है। इस विधि में शाखा के सामान्य मोटे स्वस्थ भाग पर चारों ओर बाहरी परत या छाल को एक रिंग के रूप में हटा दिया जाता है। डायग्राम में देखिए जो स्टेप वन दिखाया गया है, इसके अंतर्गत आप देखिए कि उसकी छाल को किस तरीके से चाकू से छीलकर एक रिंग के रूप में उसको चेंज कर दिया गया है, उसकी छाल को वहां से हटा दिया गया है। छाल रहित भाग को मॉस, गीली मिट्टी या गीली रुई से ढक देते हैं। इस तरीके से स्टेप टू में आप देखिए, स्टेप थ्री में आपने देखा कि उसको इस तरीके से गीली मॉस या गीली रुई या कोई भी गीले आ, आ, मिट्टी से उसको ढक दिया जाता है और इस गीले भाग को या इस नम भाग को, ढके हुए भाग को गुट्टी कहते हैं।
गुट्टी पर जो ये डायग्राम दूसरा दिखाया गया है, जिसमें कोई एक पात्र या कोई एक पोट द्वारा बूंद बूंद पानी दिया जाता है और चार से आठ सप्ताह के बाद में इससे जड़ें दिखाई देने लगती है। इस जड़ युक्त भाग को मुख्य पादप से बाद में अलग कर मिट्टी में रोपित कर दिया जाता है और उससे नए पादप का निर्माण हो जाता है। नेक्स्ट है रोपण या ग्राफ्टिंग। ये तीसरी कृत्रिम कायिक परिवर्धन की विधि है। इस विधि में दो अलग अलग पौधों के हिस्सों को इस प्रकार जोड़ते हैं कि वह संयुक्त होकर एक नए पौधे का निर्माण करते हैं या एक नए पौधे के रूप में वृद्धि करते हैं। इसमें दो तरह के पादप लिए जाते हैं, एक अच्छी किस्म का और दूसरा निम्न गुण वाला। तो अच्छी किस्म के पादप के उस हिस्से को जिसका कि रोपण किया जाना है कलम कहलाता है। डायग्राम में आप देखिए कि जो हम काट कर नया पादप दूसरे पादप पर लगाने वाले हैं, तो जिस पादप को काटा गया है उस या जिस भाग को काटा गया है पादप के जिस हिस्से को, उसे कलम कहते हैं। दूसरा निम्न गुण वाला स्थानीय पादप जिस पर कि वह कलम लगाई जाती है और जो नए पौधे का आधार बनाएगा। दूसरा डायग्राम नीचे देखिए आप, स्कंद, उसे स्कंद कहते हैं। इस प्रकार से कलम व स्कंद को कसकर बांध देते हैं ताकि दोनों का जो ऐधा वाला भाग है जो कि बाद में कोशिकाओं को विभाजित करेगा वह आपस में संपर्क में आ सके और कुछ समय पश्चात इनमें विभाजन होता है कोशिकाओं में और दोनों के संवहन ऊतक आपस में संपर्क स्थापित कर लेते हैं। इस विधि में सामान्यतः गुलाब, आम, अमरूद, नींबू इत्यादि के पादपों में इसको काम में लिया जाता है। रोपण की कुछ प्रमुख विधियां हैं, चार विधियां हमने पढ़ी थी, उनमें से पहली है जिह्वा रोपण। इस प्रकार के रोपण में समान मोटाई वाले कलम और स्कंद होते हैं, यानी जो पादप जिस पर की कलम लगानी है, स्कंद और कलम दोनों का जो मोटाई है वो बराबर होनी चाहिए। तो दोनों में पाँच से आठ सेंटीमीटर लंबा चीरा लगाया जाता है। डायग्राम वन और टू को आप देखिएगा, वन में देखिएगा चीरा भी किस प्रकार से लगाया गया है, स्लांटिंग वे में लगाया गया है, तिरछे रूप से लगाया गया है। और इसके बाद स्कंद में वी का आकार का चीरा लगाते हैं और कलम को इसमें फिट कर देते हैं और इस प्रकार से कलम और स्कंद को आपस में कसकर बांध दिया जाता है और बांधने के बाद कुछ समय पश्चात ये एक नए पादप का या इन दोनों में एक अच्छी गुण के वाले पादप विकसित हो जाते हैं। नेक्स्ट है फच्चर रोपण। इसमें स्कंद व कलम का व्यास समान होता है। स्कंद में वी के आकार का चीरा लगाते हैं जबकि कलम में एक वेज के आकार का चीरा लगाया जाता है। डायग्राम में आप देख सकते हैं। और फिर इन दोनों को जोड़कर कसकर बांध दिया जाता है और कुछ समय पश्चात ये दोनों गुणों सहित एक नए पादप बन जाता है।
तीसरा है किरीट या मुकुट रोपण। किरीट या मुकुट रोपण में आप देखिए, इसमें स्कंद की मोटाई, जो नया पादप का जो हम पादप के लिए बेस लेते हैं जिस पर कि हम कलम लगाएंगे, उसकी मोटाई बहुत अधिक होती है। किससे? कलम लगाई जो जा रही है, जो कलम हम उस पर रोपित करने वाले हैं, उस कलम से स्कंद की मोटाई ज़्यादा होगी। क्यों होगी? क्योंकि इस पर, इस स्कंद पर हम एक से अधिक कई कलमों को एक साथ रोपित कर सकें। इसलिए आप डायग्राम में देखिए कि जो डायग्राम ए है उसमें हम दिखा रहे हैं कि स्कंद की मोटाई कितनी ज़्यादा है और ऊपर उस पर दो कलम रोपित की जानी है। जब इन दोनों कलमों को इस स्कंद पर लगा दिया गया है और इनको कसकर बांध दिया जाता है तो उस स्कंद पर एक साथ एक से अधिक कई कलमें एक साथ विकसित हो जाती हैं और नया पादप बन जाता है। लास्ट है बड ग्राफ्टिंग, कलिका रोपण। इस विधि में एक कलिका का रोपण इस प्रकार किया जाता है कि स्कंद की छाल में पहले हम टी के आकार का चीरा लगाते हैं और उसमें कलम की कलिका को रोपित कर देते हैं और उसके बाद इसको कसकर बांध देते हैं। डायग्राम में आप देखिए, टी के आकार का चीरा लगाया गया है और फिर कलिका को उसमें रोपित कर कर कस के बांध दिया गया है और इसके बाद इसे कलिका को तो खुला छोड़ देंगे और उसके आधार भाग से उसको बांध देंगे। कुछ समय पश्चात वो कलिका उसमें रोपित हो जाएगी और एक नया पादप विकसित हो जाएगा। Thanks for watching. Please like and subscribe.